Hello guys, my name is Nitish and you welcome to my YouTube channel. So इस वीडियो में भी हम लोग हमारा 100 days of deep learning course आगे बढ़ाएंगे। Uh, आज के वीडियो का टॉपिक है लॉस फंक्शंस इन perceptron. सो अगर आपको याद होगा हमारा जो पिछला वीडियो था वहाँ पे मैंने आपको perceptron ट्रिक बोल के एक जुगाड़ू तरीका सिखाया था जिसको यूज़ करके आप अपने perceptron के वेट्स और बायसेस को लर्न कर सकते हो। बट मैंने आपको ये भी बताया था कि वो परफेक्ट तरीका नहीं है, वो जुगाड़ू तरीका है, आ, उससे काम चल जाता है बट वो हमेशा काम नहीं करेगा। तो इस वीडियो में मैं आपको जो सबसे सही तरीका है perceptron के वेट्स और बायसेस खोजने का वो मैं आपको बताऊंगा। आ, हम इस वीडियो को स्टार्ट करेंगे बाय डिस्कसिंग कि perceptron ट्रिक में क्या परेशानी है, क्या प्रॉब्लम है, और फिर हम लॉस फंक्शंस के बारे में पढ़ेंगे और हम सीखेंगे कि कैसे लॉस फंक्शंस को यूज़ करके आप एक perceptron को ट्रेन कर सकते हो। और इस वीडियो का सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट सबसे लास्ट वाला पार्ट होगा जहां पे मैं आपको एक और कॉन्सेप्ट बताऊंगा कि कैसे आप अपने perceptron के ऊपर अलग-अलग लॉस फंक्शंस अप्लाई करके अलग-अलग टाइप का बिहेवियर एक्सट्रैक्ट कर सकते हो। ठीक है, तो ऑन the whole इस वीडियो के बारे में मेरा रिव्यू रहेगा कि ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये आपको आगे के लिए बहुत एक फाउंडेशन प्रोवाइड करेगा। ठीक है, तो please do watch this video till the end. Okay, so now let's start the video. So guys, इस वीडियो को स्टार्ट करने के पहले एक बार थोड़ा रिकैप लेते हैं, because इस वीडियो में जो चीज़ें कवर करनी है उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपके पिछले वीडियोस जो हैं वो क्लियर हों। ठीक है, तो हमने perceptron जो स्टार्ट किया तो हमने सबसे पहले ये स्टैब्लिश किया कि perceptron is basically a mathematical model which is based on a neuron जो हमारे दिमाग में होता है, ठीक है, या ह्यूमंस में होता है। सो, इस तरीके का कुछ दिखाई देता है। अगर हमने ये एग्जांपल लेके आगे बढ़े अगर हम लोग, तो हमारे पास इनपुट में CGPA है और IQ है, दो इनपुट कॉलम्स है और प्लेस्ड हमारा आउटपुट कॉलम है। न्यूरॉन इस तरीके का दिखाई देता है। यहाँ से इनपुट आपका मूव करता है, ये रहा x1, ये रहा x2, CGPA हमारा x1 है, IQ x2 है। एक बार में आप एक रो का इंफॉर्मेशन इंसर्ट करोगे, 778, ये वन बायस टर्म के लिए है। अब आपका जो perceptron होता है उसमें मतलब वेट्स और बायसेस होते हैं। सो यहाँ पे सिंस दो इनपुट कॉलम्स है तो यहाँ पे दो वेट्स हैं और एक बायस है। जैसे जैसे इनपुट टर्म्स बढ़ेंगे वेट्स बढ़ने लग जाएंगे। यहाँ पर जाके एक ऑपरेशन होता है, बेसिकली ये ऑपरेशन डॉट प्रोडक्ट ये ऑपरेशन होता है, इसी को हम z बुला रहे हैं और ये z फिर स्टेप फंक्शन में जाता है। स्टेप फंक्शन का सिंपल लॉजिक है कि अगर z is greater than equal to zero तो आउटपुट हो जाएगा वन, और अगर z is less than zero तो आउटपुट हो जाएगा ज़ीरो। इस तरीके से हमारा perceptron classification करता है, ठीक है। अब हमने एक और चीज़ देखी कि perceptron का जो ज्योमेट्रिक इंट्यूशन है वो ये है कि perceptron is nothing but a line. अगर आप टू डी डेटा का बात कर रहे हो, थ्री डी में it would be a plane और उससे हायर डायमेंशन में it would be a hyper plane. So the idea is कि जब भी आप एक लाइन ड्रॉ करते हो दो रीजन्स क्रिएट होते हैं, एक होता है पॉजिटिव रीजन और एक होता है negative region, and that is why दो रीजन बनने की वजह से ये binary classification के काम आता है। ये सब कुछ हमने पढ़ा था। फिर हमने एक और चीज़ सीखी थी कि हर मशीन लर्निंग एल्गोरिदम की तरह दो स्टेजेस होते हैं यहाँ पर भी। एक होता है प्रिडिक्शन जो मैंने आपको यहाँ पे करके दिखाया, और सेकंड होता है ट्रेनिंग। अब ट्रेनिंग में मैंने आपको ये बताया था कि ट्रेनिंग का काम होता है ये वेट्स और बायस का वैल्यू कैलकुलेट करना। ट्रेनिंग आप इसीलिए करते हो, ठीक है। तो ट्रेनिंग करने का एक टेक्निक मैंने आपको लास्ट वीडियो में समझाया था, विच वाज perceptron रूल, जहाँ पे हमने एक बहुत सिंपल सा एल्गोरिदम यूज़ किया था कि हम क्या कर रहे थे कि रैंडमली थाउजेंड टाइम्स हम ये कर रहे थे कि रैंडम पॉइंट्स उठा रहे थे और हम एक रैंडम लाइन से स्टार्ट कर रहे थे, लाइक ये रैंडम लाइन है मान लो, और हम हर बार क्या कर रहे थे कि किसी पॉइंट को उठा रहे थे रैंडमली और उससे पूछ रहे थे कि तुम लाइन के सही साइड हो या गलत साइड हो। अगर गलत साइड हो तो लाइन को अपनी तरफ खींचो, ठीक है। और ऐसा हम थाउजेंड टाइम्स कर रहे थे और इससे क्या हो रहा था कि थाउजेंड टाइम्स करने के बाद इवेंचुअली ये लाइन मूव कर करके सही जगह पहुंच जा रही थी, और ये लाइन सही जगह पहुंचने का मतलब है मुझे A X plus B Y plus C equal to zero वाला इक्वेशन मिल जा रहा था, जहाँ पे A was nothing but W one, B was nothing but W two and C was nothing but हमारा इंटरसेप्ट टर्म, ठीक है। तो दिस वाज perceptron रूल, ये हमने लास्ट वीडियो में कवर किया। तो ये जो मैंने अभी तक आपको बताया ये अभी तक का समरी है जो हमने पिछले दो वीडियोस में पढ़ा। अब यहाँ से हम आगे मूव करेंगे, ठीक है। सो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि ये जो हमने perceptron रूल पढ़ा ये फॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पसेस काम तो सही से करता है। मैंने आपको लास्ट वीडियो में कोड चला के दिखाया, मैंने उसका आउटपुट भी आपको ग्राफ में प्लॉट करके दिखाया और आपको दिखा होगा कि जो लाइन है वो सही से डिस्टिंग्विश कर पा रही है दोनों क्लासेस को, ठीक है। बट perceptron रूल में कुछ प्रॉब्लम्स हैं, तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि वो प्रॉब्लम्स क्या हैं और फिर हम उनका सोल्यूशन डिस्कस करेंगे, जिसके प्रोसेस में हम लॉस फंक्शंस के बारे में पढ़ेंगे, जो इस वीडियो का टाइटल है। सो गाइस, perceptron ट्रिक का सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है वो ये है कि perceptron ट्रिक से जो आपको लाइन मिलेगा, या फिर हम यूँ बोल सकते हैं डब्ल्यू वन, डब्ल्यू टू और बी का जो वैल्यू मिलेगा, उसके बारे में हम हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंटली ये नहीं बोल सकते कि यही बेस्ट वैल्यूज़ हैं डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू और बी का to classify between green and red points. मतलब मैं आपको समझाता हूँ, perceptron ट्रिक का सबसे फंडामेंटल लॉजिक ये है कि अगर कोई पॉइंट मिसक्लासिफाइड है तो वो लाइन को अपनी तरफ खींचेगा, बट अगर वो करेक्टली क्लासिफाइड है तो वो लाइन को कुछ भी चेंज नहीं होने को बोलेगा। लाइन को चेंज होने को नहीं बोलने का मतलब है डब्ल्यू वन, डब्ल्यू टू और बी में कोई चेंजेस नहीं आएंगे। मैं एक बार फिर से बोलता हूँ, अगर कोई पॉइंट लाइन ने करेक्टली क्लासीफाई किया तो फिर डब्ल्यू वन, डब्ल्यू टू और बी की वैल्यू में कोई चेंजेस नहीं होंगे, लाइन मूव नहीं करेगी। बट अगर कोई पॉइंट मिस क्लासीफाइड है तभी डब्ल्यू वन, डब्ल्यू टू और बी में चेंजेस होंगे और लाइन मूव करेगी। अब इस लॉजिक में एक फंडामेंटल फ्लॉ क्या है कि first of all how would you differentiate, या आपसे मैं पूछ लूँ let's say कि ये एक लाइन है, मतलब ये एक डब्ल्यू वन, डब्ल्यू टू और बी वैल्यू है और एक और लाइन ये है, ठीक है। तो सिंस ये दूसरी लाइन है तो इसका डब्ल्यू वन, डब्ल्यू टू और बी अलग होगा। तो perceptron ट्रिक से आपको इन दोनों में से कोई भी लाइन मिल सकता है, क्योंकि आपने रैंडमली पॉइंट्स को सेलेक्ट करके पूरा प्रोसेस किया है। इन दोनों में से कोई भी लाइन मिल सकता है। अब ये सोच के बताओ कि आपको कैसे पता चलेगा कि ये ज़्यादा बेटर लाइन है या ये ज़्यादा बेटर लाइन है, ठीक है। फॉर that matter आप इंश्योर नहीं कर सकते कि हर बार जब आप perceptron ट्रिक चलाओगे तो आपको सेम ही लाइन मिलेगी। हो सकता है पहली बार आपने चलाया तो आपको ये लाइन मिली, दूसरी बार आपको ये लाइन मिल रही है। तो सबसे पहला फ्लॉ ये है कि आपका perceptron ट्रिक आपको ये नहीं बताता कि आपका जो classification हो रहा है वो कितना बढ़िया हो रहा है, ठीक है। तो आपका जो रिजल्ट है उसको आप क्वांटिफाई नहीं कर सकते, ये नहीं बता सकते कि कितना अच्छा है, ठीक है। सेकेंड प्रॉब्लम क्या है कि कन्वर्जेंस में भी कभी-कभी प्रॉब्लम हो सकती है। हो सकता है कि आपका perceptron मॉडल कन्वर्ज ही ना करे, क्योंकि आपको रैंडमली सिंस पॉइंट्स को उठाने हैं। तो देखो एक और प्रॉब्लम क्या हो सकती है, let me tell you. So एक और प्रॉब्लम ये हो सकती है कि आपने let's say इस लाइन के साथ स्टार्ट किया, ठीक है। अब इस लाइन के साथ ये जो सारे पॉइंट्स हैं ये करेक्टली क्लासिफाइड है और ये वाले जो पॉइंट्स हैं इनकरेक्टली क्लासिफाइड है और ये सारे भी करेक्टली क्लासिफाइड है, ठीक है। अब आपको थाउजेंड पॉइंट्स रैंडमली सेलेक्ट करने थे, तो सोचो हर बार क्या हो रहा है कि आपका आप ऐसा ही पॉइंट सेलेक्ट कर रहे हो हर बार जो करेक्टली क्लासिफाइड है, तो फिर क्या होगा कि ये लाइन तो अपनी जगह से मूव करेगी ही नहीं, ठीक है। मतलब ऐसा होगा नहीं जनरली, क्योंकि आप रैंडम फंक्शन यूज़ कर रहे हो तो ऐसा होना नहीं चाहिए, बट ये पॉसिबिलिटी हो सकती है, ठीक है। एक और पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है कि बार बार आप एक ही पॉइंट को सेलेक्ट कर लो, वैसा होगा नहीं। अगेन मैं आपको कुछ हाइपोथेटिकल सिनेरियोज दे रहा हूँ कि कन्वर्जेंस में भी प्रॉब्लम हो सकती है। सो perceptron ट्रिक एक बढ़िया जुगाड़ है। जुगाड़ is the right word to describe perceptron trick. 99% times आपको वो रिजल्ट दे देगा, बट दो परेशानियां हैं। एक परसेंट केस में हो सकता है कन्वर्जेंस ना हो, और 100% टाइम्स ये होगा कि आप बता नहीं पाओगे कि जो लाइन आपको मिली है वही बेस्ट लाइन है या उससे भी बेटर लाइन कोई एग्जिस्ट कर सकती है, ठीक है। तो मशीन लर्निंग में हमेशा जब भी आप इस तरीके से चीज़ों को खोज रहे होते हो, जैसे आप डब्ल्यू टू, डब्ल्यू वन और बी का वैल्यूज़ खोज रहे होते हो, तो आप इस तरीके का जुगाड़ यूज़ नहीं करते हो, आप लॉस फंक्शंस को यूज़ करते हो। लॉस फंक्शंस की वजह से क्या होता है कि आप क्वांटिफाई कर पाते हो, ये वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वांटिफाई कर पाते हो कि जो भी आपका रिजल्ट आया है वो कितना अच्छा है, ठीक है। तो वही हम लोग अब डिस्कस करेंगे कि अगर perceptron ट्रिक परफेक्ट सॉल्यूशन नहीं है तो फिर परफेक्ट सॉल्यूशन क्या है। अब एक काम करते हैं, सबसे पहले हम लोग डिस्कस करते हैं कि लॉस फंक्शन होता क्या है। ऑनेस्टली अगर आपने मशीन लर्निंग में काफ़ी काम किया होगा तो आपको पता होगा लॉस फंक्शन क्या होता है, बट फिर भी मैं एक बिगिनर्स पर्सपेक्टिव आपको देता हूँ कि लॉस फंक्शन क्या होता है। मशीन लर्निंग में लॉस फंक्शन एक, एक तरीका है ये बताने का कि आपका मशीन लर्निंग मॉडल कितना अच्छा या फिर कितना ख़राब परफॉर्म कर रहा है, ठीक है। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। सो, हम अपना ही perceptron वाला एग्जांपल लेते हैं जहाँ पे हमारे पास दो क्लासेस वाला डेटा है और हमारा काम है एक लाइन को खोजना जो इन दो क्लासेस को परफेक्टली क्लासीफाई करेगा। अब इस टू डायमेंशनल स्पेस में बहुत सारी लाइंस हो सकती हैं, बहुत सारी लाइंस हो सकती हैं, ठीक है। यहाँ पे हर लाइन का एक इक्वेशन होगा, मतलब हर लाइन से अटैच्ड एक डब्ल्यू वन, डब्ल्यू टू और बी होगा। हमें वो लाइन चाहिए है जो बेस्ट क्लासीफाई करेगी इन दोनों सेट ऑफ पॉइंट्स को, ठीक है। तो लॉस फंक्शन क्या होगा? लॉस फंक्शन आपको हर लाइन के लिए एक नंबर देगा और उस नंबर से आपको पता चलेगा कि वो लाइन सबसे अच्छी है या नहीं है, ठीक है। तो loss function is basically a function of W one, W two and B. In this case perceptron वाले केस में जो लॉस फंक्शन होगा वो डब्ल्यू वन, डब्ल्यू टू और बी का एक फंक्शन होगा, मतलब थ्री वेरिएबल्स में।
तो अगर आप W1 में चेंजेस करो या W2 में चेंजेस करो या B में चेंजेस करो या फिर तीनों में चेंजेस करो या फिर किसी भी दो के कॉम्बिनेशन में चेंजेस करो, तो हमेशा इस फंक्शन का जो आउटपुट होगा वो भी चेंज होगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि जैसे कि लेट्स से आपने इस लाइन से स्टार्ट किया, ठीक है, और इस लाइन का कुछ W1, W2 और B है, तो इस पॉइंट पे अगर आप ये W1, W2 इस फंक्शन में डालोगे तो एक आउटपुट आया, let's say output is 25। तो ये 25 इन अ वे बता रहा है कि ये आपका एरर है, ठीक है। अब आपने क्या किया, आपने इस लाइन को थोड़ा सा इस साइड धक्का मारा और ये लाइन आपने पकड़ ली, तो आपने बेसिकली W1, W2 और B में चेंजेस किए। तो फिर से सिंस W1, W2 और B में चेंजेस हुए तो इस फंक्शन का आउटपुट चेंज होके अब आ गया 23। तो अब ये फिर से एरर है, ये 23। बट इस पॉइंट पे आपको ये पता चल रहा है कि सिंस 23 is less than 25, it means ये जो लाइन है उसका एरर इस लाइन से कम है। इसका मतलब ये वाली लाइन इस वाली लाइन से ज्यादा अच्छी लाइन है। तो आपको क्या करना होता है, W1, W2 और B की वैल्यूज को चेंज करते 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 ऐसी जगह पे पहुंचना पड़ता है जहां पे इस पर्टिकुलर फंक्शन का जो आउटपुट है वो मिनिमम हो जाए, और वही सेट ऑफ W1, W2 और B would be your final line, और उससे बेटर कोई लाइन नहीं हो सकती। That is how loss functions work, ठीक है। तो loss function is a method to tell कि कोई मशीन लर्निंग एल्गोरिदम आपके प्रॉब्लम के ऊपर कितना अच्छा काम कर रहा है, ठीक है। आपने इनफैक्ट बहुत सारे लॉस फंक्शंस शायद देखे भी होंगे। लीनियर रिग्रेशन की अगर आप बात करो तो वहाँ पे था mean squared error, Y I minus Y I hat का होल स्क्वायर, ठीक है। सिमिलरली आपने शायद लॉजिस्टिक रिग्रेशन भी पढ़ा होगा, वहाँ पे अपने पास था लॉग लॉस, ठीक है। एस वी एम आपने पढ़ा होगा, वहाँ पे था Hinge Loss. इस तरीके से और भी ज़्यादा होते हैं, मतलब एक होता है वन ज़ीरो लॉस। इस तरीके से बहुत सारे लॉस फंक्शंस होते हैं डिपेंडिंग ऑन द प्रॉब्लम। आप जिस तरह का प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हो उस तरीके का लॉस फंक्शन आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। अच्छी बात यह है कि आप थोड़ा इनोवेटिव तरीके से सोच के खुद के भी लॉस फंक्शंस बना सकते हो, ठीक है। इट इज़ टोटली पॉसिबल। तो अब हमें दो चीज़ें समझ में आ गई कि perceptron में एक perceptron ट्रिक में एक प्रॉब्लम है और उसको सॉल्व करने का तरीका है लॉस फंक्शंस। तो अब हम क्या करेंगे नेक्स्ट, हम लोग perceptron के लिए एक लॉस फंक्शन फाइनलाइज करेंगे।
ठीक है, वो हम लोग नेक्स्ट करते हैं। सो गाइस चलो हम लोग ट्राई करते हैं एक लॉस फंक्शन खोजने का आ, हमारे perceptron के लिए। ठीक है, सो जैसा कि मैंने बोला, आपका जो लॉस फंक्शन होता है वो एक्चुअली एक मैथमेटिकल फंक्शन होता है डब्ल्यू वन, डब्ल्यू टू और बी का, और इसका काम होता है कि for every W one, W two and B, basically for every line it will give you a number, और ये नंबर आपको बताता है आपके मॉडल का एरर। ठीक है, तो मैं आपको एक बहुत सिंपल एग्जांपल देता हूँ लॉस फंक्शन का। एक बहुत सिंपल एग्जांपल हो सकता है नंबर ऑफ मिसक्लासिफाइड points, ये भी एक एरर फंक्शन हो सकता है। ठीक है, मतलब हम क्या करेंगे, कोई भी लाइन जब ड्रॉ करेंगे तो हम काउंट करेंगे कि उसने कितनी गलतियां की। जैसे लेट्स से आपकी ये लाइन है, ठीक है, तो इससे अटैच्ड एक डब्ल्यू वन, डब्ल्यू टू और बी होगा। अब अगर आप देखो तो इसने एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात गलतियां की। ठीक है, तो इस लाइन के लिए हमारा जो एरर फंक्शन है उसका आउटपुट है seven, because number of misclassified points are seven. तो अब आपने क्या किया, डब्ल्यू वन, डब्ल्यू टू और बी में चेंजेस किए और आप यहाँ आ गए, लेट्स से आप यहाँ आ गए, ये आपकी नई लाइन है। <clears throat> ठीक है, अब फिर से आप काउंट करोगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, तो इस नई लाइन के लिए number of misclassified points are five. तो आप कंक्लूड कर सकते हो कि this white line is better than this blue line. ठीक है, बट ये बहुत ही सिंपलिस्टिक लॉस फंक्शन हो गया, और इससे बेटर लॉस फंक्शन आप इजीली सोच सकते हो। जैसे मैं आपको बताता हूँ, इस लॉस फंक्शन में क्या परेशानी है कि ये सारे मिसक्लासिफाइड points को बराबर वैल्यू दे रहे हैं, तभी तो हम one plus one plus one plus one plus one equal to five बोल रहे हैं। इसका मतलब है कि ये जितनी भी गलतियां कर रहा है सारी गलतियां बराबर है, बट ऐसा नहीं है। अगर आप सोच के देखो तो लाइन से जो मिसक्लासिफाइड पॉइंट ज़्यादा दूर है वो इस लाइन की ज़्यादा बड़ी गलती है, और जो मिसक्लासिफाइड पॉइंट लाइन के थोड़ा पास है वो छोटी गलती है। तो हमें गलती का मैग्नीट्यूड भी कंसिडर करना चाहिए। ठीक है, तो मैं आपको एक सेकेंड लॉस फंक्शन बताता हूँ। A second loss function could be this कि आप क्या करो, आप मिसक्लासिफाइड पॉइंट का डिस्टेंस कैलकुलेट करो। जैसे कि मान लो आपके पास दो मिसक्लासिफाइड points हैं, ये एक रेड मिसक्लासिफाइड पॉइंट है, आ, ये करेक्टली क्लासिफाइड रेड पॉइंट है, ये करेक्टली क्लासिफाइड ग्रीन पॉइंट है, और ये आपका इनकरेक्टली क्लासिफाइड ग्रीन पॉइंट है। ठीक है, तो यहाँ पे दो गलतियाँ हो रही हैं, ये एक गलती है और ये दूसरी गलती है। तो आप क्या करो कि रादर देन काउंटिंग की कितनी गलतियाँ की, आप जो भी गलतियाँ हैं उनका इस लाइन से परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकाल लो।
Let's call it d one और दिस इज डी टू, ठीक है। अब जितना ज़्यादा लेट्स से यहाँ पे डिस्टेंस आ रहा है टेन और यहाँ पे आ रहा है थर्टीन, तो अब आपका जो टोटल एरर होगा वो होगा टेन प्लस थर्टीन। सो ये जो लॉस फंक्शन है ये थोड़ा बेटर है इस वाले से। वाई? बिकॉज यहाँ पे आप जो गलती कर रहे हो, अ, उसका मैग्नीट्यूड भी, अ, काइंड ऑफ अपने लॉस फंक्शन में लेके आ रहे हो, ठीक है। तो ये ज़्यादा बेटर तरीके से गाइड करेगा आपको सही लाइन तक पहुँचने में। ऑल्दो जो perceptron में लॉस फंक्शन यूज़ होता है वो एरर जो होता है वो डिस्टेंस के बेसिस पे नहीं होता, ठीक है। वहाँ पे एक दूसरी चीज़ यूज़ की जाती है, मैं आपको बताता हूँ क्या यूज़ किया जाता है। सो लेट्स से हमारे पास एक लाइन है, अ, इस पॉइंट पे इसका इक्वेशन है two x plus three y plus four equal to zero, मान लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पर एक मिसक्लासिफाइड पॉइंट है और यहाँ पर भी एक मिसक्लासिफाइड पॉइंट है। थोड़ी देर के लिए हम मान लेते हैं कि इस मिसक्लासिफाइड पॉइंट का, अ, कोऑर्डिनेट है, अ, लेट्स से फोर कॉमा सिक्स और इस मिसक्लासिफाइड पॉइंट का कोऑर्डिनेट है वन कॉमा वन, अ, या फिर हम मान लेते हैं कि ये नेगेटिव में है, मान लो यहाँ पर है, इस जगह पर है, और इसका कोऑर्डिनेट है minus two comma minus two, ठीक है। ये हमारे दोनों लाइन के, अ, पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स हैं, ठीक है। तो आप क्या करते हो, rather than calculating this distance what you do is you find something else which is actually proportional to this distance, ठीक है। सो आप क्या करते हो, कोऑर्डिनेट उठाते हो और उसको इस लाइन की इक्वेशन में डाल देते हो। So you would write for this point two multiplied by four plus three multiplied by six plus four. आप ये क्वांटिटी फाइंड करते हो और ये हो जाएगा एट प्लस एटीन थर्टी, ठीक है। Similarly for this point also you will find two multiplied by minus two plus three multiplied by minus two plus four. So this would be minus four minus six minus ten minus six, ठीक है। अब आप क्या करोगे, सिंस ये नेगेटिव है तो आप इसका, अ, मॉड ले लोगे और इसको सिक्स बना दोगे और फिर टोटल एरर निकालने के लिए आप थर्टी प्लस सिक्स कर दोगे, ठीक है। सो ये यूज़ किया जाता है एक्चुअली जो perceptron का लॉस फंक्शन है उसमें ये टेक्निक यूज़ किया जाता है। और अगर आप चाहो तो आप ये वैलिडेट कर सकते हो कि ये जो हमने किया ये डिस्टेंस निकालने से प्रोपोर्शनल है, मतलब जिस पॉइंट का डिस्टेंस ज़्यादा होगा उस पॉइंट का ये ऑपरेशन भी ज़्यादा होगा, ठीक है। ये आप पता कर सकते हो। अब मेरे हिसाब से ये, ये वाली चीज़ इसलिए इम्प्लीमेंट की गई ओवर डिस्टेंस कैलकुलेट करना, बिकॉज डिस्टेंस कैलकुलेट करना थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स होता है और ये एक बहुत ही सिंपल ऑपरेशन है। This is basically a dot product.
तो that is why you use this one rather than using distance. ठीक है, अब मैं क्या करूँगा, मैं आपको एक्चुअल लॉस फंक्शन जो साइकिट लर्न ने इम्प्लीमेंट कर रखा है वो मैं आपको दिखाऊंगा और फिर हम उसके ऊपर काम करेंगे। सो गाइज, अब मैं आपको दिखाता हूँ कि perceptron का असली लॉस फंक्शन क्या है। ठीक है, तो ये जो आपके स्क्रीन पर है ये एक साइकिट लर्न डॉक्यूमेंटेशन का पेज है जहाँ पे हम एसजीडी के पेज पे हैं। SGD is stochastic gradient descent, which is an optimization technique जिसको यूज़ करके आप बेस्ट पैरामीटर्स निकालते हो। हम इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। जो भी है, यहाँ पर आपके पास एसजीडी का एक जनरल एरर फंक्शन है जिसमें दो कंपोनेंट्स हैं, एक है ये एल वाला फंक्शन और एक है ये रेगुलराइजेशन वाला पैरामीटर। अब यहाँ पे देखो क्लियरली लिखा हुआ है कि एसजीडी जब perceptron के ऊपर काम करता है तो उसका लॉस फंक्शन ये हो जाता है, ठीक है, which is very close to hinge loss वाला लॉस फंक्शन, अगर आप ये देखो। ठीक है, बस एक ही डिफरेंस है कि यहाँ पे वन माइनस होता है, यहाँ पे वन माइनस नहीं होता। ठीक है, तो यहाँ से क्लियरली मुझे दिखाई दे रहा है कि एसके लर्न ने जो perceptron इंप्लीमेंट कर रखा है उसका आपका जो, अ, लॉस फंक्शन है वो ये है। ठीक है, तो मैं एक काम करता हूँ, इसको थोड़ा क्लियरली मैं लिखता हूँ। So according to that documentation आपका जो लॉस फंक्शन है वो डब्ल्यू वन, डब्ल्यू टू और बी का लॉस फंक्शन है और इसका पूरा फॉर्मूला है ये L Y I comma F X I plus alpha R W one W two. ठीक है, अब ये वाला टर्म हम इग्नोर कर सकते हैं इस पॉइंट पे बिकॉज ये रेगुलराइजेशन के लिए है। हम अभी मान के चल रहे हैं कि हम रेगुलराइजेशन यूज़ नहीं कर रहे हैं। ठीक है, तो हमारा लॉस फंक्शन सिर्फ इतना है। अब इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करते हैं। अ, इस लॉस फंक्शन में ये जो चीज़ है, ये जो चीज़ है, ये एक्चुअली फॉर perceptron ये है जो मैं लिख रहा हूँ, max of zero comma minus Y I F X I. अब बस एक चीज़ नहीं समझ में आ रही कि ये एफ एक्स आई है क्या। F X I is basically W one X one plus W two X two plus B, जो हम डॉट प्रोडक्ट करते हैं, जिसको हम अभी तक जेड बुला रहे हैं। ठीक है, तो एफ एक्स आई वही है। So this is the loss function actually. आप चाहो तो इसको ऊपर जा करके रिप्लेस करके इस तरीके से लिख सकते हो कि हमारा loss function is one by N, I is equal to one से लेके एन, Max of zero comma minus y i F x i के बदले मैं फ़िलहाल ये नहीं लिख रहा, I will simply write it like this. ये हमारा लॉस फंक्शन है गाइस, ये हमारा लॉस फंक्शन है, ठीक है। एंड ऑब्वियसली, uh, अगर आप एक दो चीज़ें और समझ लो, जैसे वन बाय एन, यहाँ पे एन है number of rows in data, ठीक है। तो बेसिकली हम हर रो को उठा रहे हैं और उसके लिए ये निकाल रहे हैं और फिर सारे पॉइंट्स का जो ये नंबर आ रहा है इसको हम जोड़ दे रहे हैं और एन से डिवाइड कर दे रहे हैं, तो एवरेज एरर निकल रहा है, ठीक है। ऑल्सो यहाँ पर एक चीज़ जो और समझने वाली है वो ये है कि ये लॉस फंक्शन तीन चीज़ों पर डिपेंड कर रहा है, डब्ल्यू वन, डब्ल्यू टू और बी। सोच के देखो ये एफ एक्स आई क्या है, ये तीन चीज़ें, ठीक है, W one X one plus W two X two plus B, ठीक है। तो ये पूरा जो लॉस फंक्शन है ये तभी इसका वैल्यू चेंज होगा जब आप डब्ल्यू वन, डब्ल्यू टू या फिर बी के वैल्यू में चेंजेस करोगे, क्योंकि बाकी चीज़ें यहाँ पे कांस्टेंट है। अगर आप देखो तो ये जो आपका वाई आई है ये कांस्टेंट है। वाई आई क्या है, आपके डेटा में जो आउटपुट है, जैसे कि हमारे पास डेटा था सी जी पी ए, आई क्यू और प्लेसमेंट हुआ कि नहीं, तो ये प्लेसमेंट हुआ कि नहीं यही आपका वाई आई है फॉर एवरी रो, ठीक है। सिमिलरली जब आप एफ एक्स आई निकाल रहे हो, यहाँ पर भी देखो एक्स वन और एक्स टू क्या है, एक्स वन और एक्स टू आपका सी जी पी और आई क्यू का वैल्यू जो अगेन डेटा में कांस्टेंट है। बस चेंज क्या कर सकते हो आप डब्ल्यू वन, डब्ल्यू टू और बी को, और जब जब आप इनको चेंज करोगे इस एल के वैल्यू में चेंजेस आएंगे। अब हमारा काम क्या है कि हमें डब्ल्यू वन, डब्ल्यू टू और बी का ऐसा वैल्यू खोजना है जिसके लिए इस लॉस फंक्शन का जो वैल्यू है वो मिनिमम आ जाए। तो इसको अगर हम कंप्लीटली मैथमेटिकल फॉर्म में लिखें तो हमें आर्क मिन निकालना है of W one, W two, B, so that ये जो पूरा एक्सप्रेशन है, ये जो पूरा एक्सप्रेशन है इसका वैल्यू मिनिमम आ जाए, ठीक है। We need to find a value of W one, W two and B जिसके लिए इस एक्सप्रेशन का वैल्यू मिनिमम हो। यही हमारा मैथमेटिकल फॉर्मुलेशन है इस लॉस फंक्शन का, ठीक है। और आपको पता है ये चीज़ कैसे की जाती है। इस चीज़ को करने के लिए हम ग्रेडियंट डिसेंट यूज़ करते हैं, ठीक है। हम ग्रेडियंट डिसेंट यूज़ करते हैं और वही हम लोग नेक्स्ट करेंगे। बट उसके पहले एक चीज़ हम थोड़ा सा समझने का ट्राई करेंगे कि ये मैक्स वाला ये जो फंक्शन है, जो काइंड ऑफ हिंज लॉस है, ये काम कैसे कर रहा है और इस चीज़ का ज्योमेट्रिक इंट्यूशन क्या है, ये पूरी चीज़ का ज्योमेट्रिक इंट्यूशन क्या है वो हम समझेंगे। सो, चलो गाइस, अब मैं आपको थोड़ा सा लॉस फंक्शन को ब्रेक डाउन करके दिखाता हूँ, बिकॉज ऑनेस्टली थोड़ा डरावना लग रहा है, ठीक है, और समझ नहीं आ रहा कि कहना क्या चाह रहा है ये लॉस फंक्शन। तो हम लोग अब समझेंगे कि ये लॉस फंक्शन क्या कहना चाहता है, ठीक है। तो एक बार पहले सेटअप समझ लेते हैं। हमारे पास हम मानेंगे कि ये डेटा सेट है जिसमें दो इनपुट कॉलम्स हैं और एक आउटपुट कॉलम है, और हमारा जो डेटा है वो इस तरीके से रिप्रेजेंटेड है कि देर आर एन रोज़ सबसे पहले, ठीक है, और ये फर्स्ट रो है, ये सेकेंड रो है एंड सो ऑन, बीच में कोई आईथ रो होगा, और हम अपने हर वैल्यू को इस तरीके से रिप्रेजेंट कर रहे हैं आई जे, जहाँ पे आई रिप्रेजेंट कर रहा है उसका रो नंबर और जे रिप्रेजेंट कर रहा है उसका कॉलम नंबर, ठीक है। तो एक्स वन वन का मतलब फर्स्ट रो का first column, X one two का मतलब फर्स्ट रो का second column and so on, ठीक है। ये सेटअप आपको पहले सबसे पहले समझना है। उसके बाद मैंने क्या किया है, मैंने अपना लॉस फंक्शन यहाँ पे लिख दिया है और यहाँ पे मैंने ये भी लिख दिया है कि एफ एक्स आई का मतलब क्या है। एफ एक्स आई का मतलब है कि W one multiplied by X I one, ith row का फर्स्ट कॉलम का वैल्यू, और एक्स आई टू का मतलब है आईथ कॉलम का सेकेंड कॉलम का वैल्यू, ठीक है। ये आपको सबसे पहले समझ लेना है। अब इस लॉस फंक्शन को सबसे पहले थोड़ा ब्रेक डाउन करते हैं। इस लॉस फंक्शन में जो सबसे डरावनी चीज़ दिख रही है आ, वो है ये max zero comma minus Y I F X I. थोड़ी देर के लिए हम क्या करते हैं कि इस पूरे minus Y I F X I को एक्स मान लेते हैं, ठीक है, ये है। तो अब ये एक सिंपल फंक्शन है, सोच के देखो यहाँ पे क्या हो रहा है कि अगर आपका x का value is greater than equal to zero तो इसका आउटपुट हो जाएगा x, और अगर x का वैल्यू इज लेस देन ज़ीरो तो आउटपुट हो जाएगा ज़ीरो। बस ये सिंपल सा फंक्शन है। सो इन शॉर्ट ये जो पूरी चीज़ है, अगर y i f x i इसका value greater than equal to zero रहेगा तो इस पूरी चीज़ का आउटपुट विल बी जो ये नंबर है, जो ये नंबर है, ठीक है। और अगर ये पूरी चीज़ लेस देन ज़ीरो है तो फिर आउटपुट हो जाएगा ज़ीरो। दैट्स इट। ये फंक्शन बस इतना ही कहना चाह रहा है, ठीक है। आई गेस यहाँ तक आपको समझ में आ रहा है। एक बार कॉपी पेन उठाओ, समझ में आ जाएगा। अब मैं क्या कर रहा हूँ, इस लॉस फंक्शन को ब्रेक डाउन करूँगा और मैं मान के चलूँगा कि हमारे पास सिर्फ दो ही पॉइंट्स हैं, एन पॉइंट्स नहीं है, हमारे पास सिर्फ दो ही पॉइंट्स हैं। तो अगर आप इस लॉस फंक्शन को ब्रेक ब्रेक करो तो ये हो जाएगा L is equal to one by two, since हमारे पास दो ही पॉइंट्स हैं, और फिर सिग्मा को मैं ब्रेक कर दूंगा। सबसे पहले मैं लिखूंगा फर्स्ट वाला पॉइंट के लिए, तो फर्स्ट वाले पॉइंट के लिए हो जाएगा max of zero comma minus y one, I के बदले वन, एफ एक्स वन, ठीक है, plus max of zero comma minus Y two F X two. ये हो गया हमारा दो पॉइंट्स के लिए। अब आप इमेजिन कर सकते हो कि अगर एन पॉइंट्स भी होंगे आपके पास तो आप इस तरीके से क्या करोगे, टर्म्स ऐड करते जाओगे और ये एन अपडेट होता जाएगा, ठीक है। अब एफ एक्स टू क्या हो जाएगा, अगर आप यहाँ पे आई के बदले टू डाल दो तो एफ एक्स टू हो जाएगा W one X two one plus W two X two two plus B, ठीक है। अब यहाँ पर यू कैन सी ये कितना ईजिली कैलकुलेट हो रहा है। हम इस रो की बात कर रहे हैं, सेकेंड वाले की, ठीक है। सो गाइज, हमने लॉस फंक्शन को थोड़ा ब्रेक डाउन करके तो समझ लिया। अब मैं आपको इस लॉस फंक्शन का ज्योमेट्रिक इंट्यूशन समझाता हूँ कि ये लॉस फंक्शन लाइक ज्योमेट्रिकली क्या बता रहा है, ठीक है। तो मैंने क्या किया है, मैंने एक डेटा सेट लिया है जिसमें चार पॉइंट्स हैं, सिर्फ चार स्टूडेंट्स का डेटा है। और एक चीज़ यहाँ पे नोटिस करने वाली है कि जिन स्टूडेंट्स का प्लेसमेंट नहीं हुआ है उनको मैंने माइनस वन दिया है, ज़ीरो नहीं दिया, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। बाकी इन नंबर्स का कुछ मीनिंग नहीं है, ये बस मैंने ऐसे ही डाल दिए हैं प्लेस होल्डर की तरह। और ये रहे वो चारों पॉइंट्स, ठीक है। इनमें से दो स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनका प्लेसमेंट नहीं हुआ है और दो स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनका प्लेसमेंट हो गया है। और मान लो करेंटली हमारे पास ये लाइन है, ठीक है, और ये इस तरीके से हमारे डेटा को काट रही है और इस लाइन का डब्ल्यू वन, डब्ल्यू टू और बी यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। अब अगर आप सोच के देखो तो एक लाइन के कॉन्टेक्स्ट में सिर्फ चार तरीके के पॉइंट्स हो सकते हैं, ठीक है। एक पॉइंट ऐसा हो सकता है जिसका डेटा में बोला गया कि प्लेसमेंट होगा और आपका लाइन भी बोल रहा है कि उसका प्लेसमेंट होगा, बेसिकली लाइन के ग्रीन साइड में वो पॉइंट पड़ रहा है, ठीक है। सेकंड टाइप है कि डेटा में बोला गया कि प्लेसमेंट नहीं होगा और बेस हाँ फर्स्ट वाले में बेसिकली जो पॉइंट है वो ये है, दिस पॉइंट, ठीक है। सेकंड पॉइंट हुआ जिसमें डेटा में लिखा हुआ है कि प्लेसमेंट नहीं होगा, मेरे मॉडल ने भी बोला प्लेसमेंट नहीं होगा, ये वाला पॉइंट, ठीक है। थर्ड सिनेरियो है कि डेटा में बोला प्लेसमेंट होगा, हमने बोला नहीं होगा, ठीक है, ये वाला पॉइंट। और लास्टली डेटा में बोला नहीं होगा, हमने बोला होगा, ये वाला पॉइंट। यही चार टाइप्स है, ठीक है। अब मैं इन चारों टाइप्स के लिए इस चीज़ का क्या मतलब है ये आपको निकाल के दिखाऊंगा, ये मैं आपको निकाल के दिखाऊंगा इन चारों पॉइंट्स के लिए, ठीक है। सबसे पहले इस पॉइंट को पकड़ते हैं।
सो इस पॉइंट के लिए वाई आई का वैल्यू हो जाएगा वन, ठीक है, और एफ एक्स आई का वैल्यू क्या हो जाएगा, एफ एक्स आई का वैल्यू हो जाएगा W into X one first column का value plus W two into X two plus B. अब सोच के देखो, ये वाला जो नंबर है ये एक्चुअली आप कर क्या रहे हो, आप लाइन की इक्वेशन में कोऑर्डिनेट्स को डाल रहे हो। तो मैंने आपको पहले ही बताया कि सिंस ये वाला पॉइंट जो है ये लाइन के पॉजिटिव तरफ है, तो ये वाला जो नंबर होगा ये greater than equal to zero होगा, ठीक है। तो इसका मतलब, अ, for this point, for this point Y I one है, या फिर आप बोल सकते हो पॉजिटिव है, और एफ एक्स आई भी क्या होगा, पॉजिटिव होगा। तो इन दोनों का प्रोडक्ट भी पॉजिटिव होगा, बट उसके आगे आप माइनस वन से मल्टीप्लाई कर रहे हो तो फिर ये ओवरऑल क्या हो जाएगा, नेगेटिव। जैसे ही ओवरऑल नेगेटिव हो जाएगा तो ये max zero comma some negative number हो जाएगा, तो इसका आउटपुट हो जाएगा ज़ीरो। इसका मतलब जब आप इस पॉइंट के लिए लॉस फंक्शन में ये टर्म कैलकुलेट करने जाओगे, ये आएगा इक्वल टू ज़ीरो। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, एक बार आप वीडियो पॉज करके खुद से समझो, ठीक है। अब हम लोग सेकेंड एग्जाम्पल लेते हैं। सेकेंड एग्जाम्पल है ये पॉइंट, या फिर आप ये वाला पॉइंट बोल सकते हो, ठीक है। अब इस पॉइंट के लिए वाई आई जो होगा वो है माइनस वन, मतलब नेगेटिव, और एफ एक्स आई जो होगा, सिंस वो लाइन के नेगेटिव साइड में है, ये भी नेगेटिव होगा, ठीक है। और नेगेटिव नेगेटिव को जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो पॉजिटिव हो जाएगा, बट पॉजिटिव के आगे माइनस वन लगाने से फिर से नेगेटिव हो जाएगा, तो फिर से max zero comma something negative would be zero. इसका मतलब अगर कोई ऐसा पॉइंट है जो रेड रीजन में है बट करेक्टली क्लासिफाइड है, उसके लिए भी आपका मैक्स वाला टर्म वुड बी ज़ीरो। तो यहाँ तक हमें ये समझ में आया कि अगर आपके लाइन ने सही क्लासीफाई किया है तो उस पॉइंट का लॉस फंक्शन में जो कंट्रीब्यूशन होगा वो ज़ीरो होगा, ठीक है। अब हम लोग मूव करते हैं एक ऐसे पॉइंट पे जो मिसक्लासीफाई हुआ, ठीक है, जिसका आउटपुट वन है बट हमारा प्रिडिक्शन माइनस वन है, मतलब, अ, आपका ये पॉइंट, ठीक है। अब इस पॉइंट के लिए Y I would be positive क्योंकि वो प्लस वन है, और आपका जो एफ एक्स आई है सिंस वो negative side of the line है, ये नेगेटिव है, ठीक है। तो इन दोनों का प्रोडक्ट भी नेगेटिव हो जाएगा और फिर ये नेगेटिव साइन आगे लग जाएगा तो ये पॉजिटिव हो जाएगा, तो ये जो आपका इक्वेशन है ये हो जाएगा सम पॉजिटिव नंबर और आउटपुट हो जाएगा सम पॉजिटिव नंबर। तो इसका मतलब अगर एक ग्रीन पॉइंट रेड रीजन में है, मतलब कि मिसक्लासिफाइड है, तो उसका ये वाला जो टर्म है वो एक नॉन ज़ीरो नंबर होगा, मतलब लॉस फंक्शन में कुछ कंट्रीब्यूट करेगा। ठीक है, लास्ट वाला केस लेते हैं, ये वाला पॉइंट। इस पॉइंट के लिए अगर आप देखो तो वाई आई नेगेटिव है, मतलब डेटा में नेगेटिव है, but F X I since वो लाइन के पॉजिटिव साइड में है, ये पॉजिटिव होगा, दोनों का प्रोडक्ट फिर से नेगेटिव होगा और माइनस वन से मल्टीप्लाई करने पे फिर से पॉजिटिव हो जाएगा, तो फिर से ये सेम चीज़ होल्ड करेगी और आपका आउटपुट पॉजिटिव हो जाएगा। मतलब इस पॉइंट के लिए भी कुछ एक नॉन ज़ीरो कॉन्ट्रीब्यूशन होगा। तो अभी तक ये समझ में आ रहा है ज्योमेट्रिकली कि अगर पॉइंट करेक्टली क्लासिफाइड है तो लॉस फंक्शन को कैलकुलेट करने में उस पॉइंट का ज़ीरो कॉन्ट्रीब्यूशन है, बट अगर मिसक्लासिफाइड है पॉइंट तो हम क्या कर रहे हैं, हम ये टर्म निकाल रहे हैं उस चीज़ के लिए Y I F X I. Since Y I one या माइनस वन ही है तो इसका मैग्नीट्यूड वन है तो फ़र्क नहीं पड़ता। तो बेसिकली जो मैग्नीट्यूड आ रहा है वो एफ एक्स आई से आ रहा है, और एफ एक्स आई क्या है, जब हम इस लाइन की इक्वेशन में इस रेड वाले पॉइंट का या फिर इस ग्रीन वाले पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स को फिट कर रहे हैं। ठीक है, सो मैंने आपको जो थोड़ी देर पहले बताया था कि हम डिस्टेंस ना यूज़ करके उसका प्रोपोर्शनल एक दूसरा मेट्रिक यूज़ करते हैं, जहाँ पे हम कोऑर्डिनेट को उठा के लाइन के इक्वेशन में डाल देते हैं। हम एक्चुअली वही कर रहे हैं। सोच के देखो, हमने जो डिस्कस किया था थोड़ी देर पहले लॉस फंक्शन बनाने में, वहीं पर जो चीज़ डिस्कस हुई है वही यहाँ पे इम्प्लीमेंटेड है with the help of this loss function. तो ये जो पूरी मेहनत की जा रही है ये बस उसको एक बढ़िया इक्वेशन का फॉर्म देने में की जा रही है। ठीक है, तो आई होप आपको आ, ये समझ में आ गया कि ये लॉस फंक्शन का ज्योमेट्रिक मीनिंग क्या है। इस लॉस फंक्शन का ज्योमेट्रिक मीनिंग हम थोड़ी देर पहले ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, अब मैंने बस आपको डिटेल में समझाया है। ठीक है, अब हमें लॉस फंक्शन समझ में आ गया। अब मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप डब्ल्यू वन, डब्ल्यू टू और बी का ऐसा वैल्यू निकालोगे जिसके लिए ये पूरी चीज़ मिनिमम हो जाएगी। सो गाइज, हमें अब करना क्या है कि हमें डब्ल्यू वन, डब्ल्यू टू और बी का ऐसा वैल्यू निकालना है जिसके लिए ये जो पूरा इक्वेशन है इसका वैल्यू मिनिमम हो जाए। ठीक है, तो मैंने ऑलरेडी अपने ग्रेडियंट डिसेंट वीडियो में समझाया था कि इस तरह के सिनेरियोज को आप ग्रेडियंट डिसेंट यूज़ करके हैंडल करते हो। सो, होगा क्या कि L is a function of three things. थोड़ी देर के लिए अगर हम मान लें कि डब्ल्यू टू और बी अगर कांस्टेंट है और सिर्फ मान लें कि डब्ल्यू वन का फंक्शन है, तो आप एक्चुअली कोई भी फॉर्म ले सकता है वो फंक्शन, लाइक हो सकता है कि एल और डब्ल्यू वन के बीच में ये फंक्शन हो, ठीक है। तो आपका काम क्या है, डब्ल्यू वन का ऐसा वैल्यू निकालना जिसके लिए एल मिनिमम हो, बेसिकली ये पॉइंट निकालना, ये डब्ल्यू वन का वैल्यू निकालना, ठीक है। तो मैंने आपको बताया कि ये करने के लिए आप ग्रेडियंट डिसेंट जैसा ऑप्टिमाइजेशन एल्गोरिदम यूज़ करते हो, ठीक है। तो मैं ग्रेडियंट डिसेंट स्क्रैच से नहीं समझाने जा रहा हूँ, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आप मेरा ग्रेडियंट डिसेंट का वीडियो देखो, आपको समझ में आ जाएगा ग्रेडियंट डिसेंट कैसे काम करता है। मैं बस आपको शॉर्ट फॉर्म में बताता हूँ कि आपको क्या करना है। आपको एक लूप चलाना है for I in number of epochs. आप ईपॉक का वैल्यू कुछ भी ले लो, हंड्रेड ले लो, थाउजेंड ले लो, जो भी आपके लिए काम करे। अब आपको क्या करना है, इस लूप के अंदर में अपना सबसे पहले स्टार्ट करते टाइम डब्ल्यू वन, डब्ल्यू टू और बी का कुछ वैल्यू आप रैंडमली ले सकते हो। जैसे मान लिया हमने तीनों की वैल्यू वन है। अब हम क्या करेंगे, इस लूप के अंदर तीनों को अपडेट करते जाएंगे। तो अपडेट करने का रूल ये होगा, डब्ल्यू वन का value would be W one minus learning rate times del L del W one, ठीक है। Learning rate is basically something like point zero one, आप इसमें भी एक्सपेरिमेंट कर सकते हो। तो ये अपडेट रूल हो गया डब्ल्यू वन के लिए। डब्ल्यू टू के लिए भी सिमिलरली आपको निकालना है W two minus learning rate times partial derivative of L with respect to W two, और similarly B is equal to B minus learning rate times del L by del B, ठीक है। तो यहाँ पर आपके पास इनिशियल वैल्यूज़ तीनों की हैं, लर्निंग रेट भी आपके पास है, आपको बस तीन क्वांटिटीज़ कैलकुलेट करनी है, ये तीनों पार्शियल डेरिवेटिव्स, ये पार्शियल डेरिवेटिव्स आपको निकालने हैं। बेसिकली इस फंक्शन को डिफ्रेंशिएट करना है with respect to W one, W two and B, और आपको ये पूरी चीज़ मिल जाएगी, ठीक है। तो मैं बस अब आपको नेक्स्ट डिफ्रेंशिएट करके दिखाऊंगा कि जब आप इस फंक्शन को डिफ्रेंशिएट करोगे with respect to W one, W two और बी, तो आपको क्या मिलता है, और फिर हम उसी को इम्प्लीमेंट कर लेंगे कोड चलाने में। सो चलो गाइज, अब हम अपने लॉस फंक्शन को डिफ्रेंशिएट करेंगे with respect to W one, W two and B, ठीक है। हम लोग पहले डब्ल्यू वन के रिस्पेक्ट में करेंगे और उसको देखने के बाद हमें समझ में आ जाएगा कि डब्ल्यू टू के साथ क्या करना है और बी के साथ क्या करना है, ठीक है। तो ये रहा मेरा लॉस फंक्शन, मैंने यहाँ पे फिर से लिख दिया है जहाँ पे एफ एक्स आई ये है, ठीक है। अब ये लॉस फंक्शन कम्प्लीटली डिफरेंशिएबल नहीं है, ये तो आपको समझ में आ ही रहा होगा। तो अगर आपको इसको डिफ्रेंशिएट करना है, आप ये चेन रूल अप्लाई कर सकते हो कि मुझे निकालना है del L by del W one, तो मैं उसके लिए निकालूंगा del L by del F X I और फिर मैं डेल एफ एक्स आई को डेल डब्ल्यू वन से डिफ्रेंशिएट कर दूंगा और दोनों को मल्टीप्लाई कर दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने दो अलग पाथ बना दिए। इस वाले पाथ में मैंने कैलकुलेट किया है del L by del F X I और यहाँ पे मैंने कैलकुलेट किया है del F X I by del W one, ठीक है। ये ज़्यादा ईजी है, सोच के देखो। आ, मुझे बस इस चीज़ को डिफ्रेंशिएट करना है with respect to W one, so simple सा ये आंसर आ गया, ठीक है। वेर एज अगर आप del L by del F X I को डिफ्रेंशिएट करने जाओ तो आपको कंडीशनली डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। अगर ये नंबर ज़ीरो से ज़्यादा है तो ज़ीरो आएगा और अगर ये नंबर ज़ीरो से कम है तो आपका differentiation would be minus Y I, ठीक है। तो इन दोनों को मैंने क्लब कर दिया और ये रहा मेरा differentiation del L by del W one, zero अगर ये नंबर ज़ीरो से बड़ा है और minus Y I X I one, ठीक है। एक्स आई वन क्या है? C G P A I Q placed, ये एक्स आई वन का वैल्यू है, आई एथ कॉलम का फर्स्ट कॉलम का value which is C G P A में, ठीक है। आ, तो this is del L by del W one, ठीक है। तो हमें एक इफ एल्स कंडीशन लिखनी पड़ेगी, ये कंडीशन चेक करना पड़ेगा और उसके बेसिस पे हम या तो ज़ीरो देंगे या फिर ये कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। Going by the same logic आपका del W del L by del W two भी सेम होगा, बस यहाँ पे क्या आ जाएगा एक्स आई टू, और similarly del L by del B simple होगा, वहाँ से यहाँ पे आ जाएगा माइनस वाई आई। तो ये है मेरा डिफ्रेंसिएशन। अब बस मुझे इसको एक कोड में कन्वर्ट करना है यूजिंग ग्रेडियंट डिसेंट और फिर हमारा काम हो जाएगा।
सो गाइज, अब हम लोगों ने ये आ, सारे के सारे पार्शियल डेरिवेटिव्स निकाल लिए हैं। तो अब हम क्या करेंगे, हम ग्रेडियंट डिसेंट कोड करेंगे। बाय द वे एक गलती हो गई मेरे से। आ, गलती ये है कि जो ग्रेडियंट डिसेंट का अपडेट रूल है उसमें यहाँ पे प्लस होता है। So this was a mistake, sorry about this. So अब हमें बस क्या करना है, ये ईपॉक्स के अंदर ये आपका कोड रन करना है, ठीक है। सो कोड मैंने ऑलरेडी लिख रखा है, आई शो यू. सो ये मैंने मेक क्लासिफिकेशन यूज करके एक डेटा सेट खुद से क्रिएट किया। uh, इसमें x में दो कॉलम्स है, y में एक कॉलम है। I can quickly show it to you. So ये मेरा डेटा है, दिस इज x, ठीक है, हंड्रेड पॉइंट्स हैं और दो कॉलम्स हैं। इसका शेप वुड बी दिस और y is basically one zero जैसा आउटपुट होता है, इसका शेप वुड बी हंड्रेड, ठीक है। uh, यहाँ पे मैंने ग्राफ को प्लॉट करके दिखाया है। ये रहे मेरे दोनों क्लासेस, मुझे इन दोनों के बीच में एक लाइन ड्रॉ करनी है, ठीक है। सो ये रहा मेरा पूरा का पूरा जो कोड है, बहुत ही सिंपल सा कोड है, आप देखो एक बार। सो एक फंक्शन बना लिया मैंने perceptron के नाम से, जिसमें x और y मुझे इनपुट में मिलेगा। सबसे पहले मैंने w1, w2 और b को वन से इनिशियलाइज कर लिया। मेरा जो लर्निंग रेट है वो पॉइंट वन है, यू कैन सी ये लर्निंग रेट जो है ये पॉइंट वन है।
also initial values of W one, W two और ये है आपका 1। अब मैंने क्या किया, यहाँ पे ईपॉक्स चलाए 1000 टाइम्स और हर बार हर ईपॉक के अंदर मैं क्या कर रहा हूँ, हर रो के पास जा रहा हूँ और वहाँ पे ये कंडीशन चेक कर रहा हूँ, ये कंडीशन चेक कर रहा हूँ, this condition, this condition I am checking, just give me 1 second. ये जो कंडीशन है, सो मैं एफ एक्स आई निकाल रहा हूँ सबसे पहले। F X I is basically Z, जहाँ पे मैं डब्ल्यू वन को करंट रो के फर्स्ट कॉलम वाली वैल्यू से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, डब्ल्यू टू को करंट रो के सेकंड कॉलम से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ और उसमें बी का वैल्यू ऐड कर रहा हूँ, ये मेरा जेड है। और फिर उसको मैं वाई आई से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, uh, टू फाइंड आउट कि ये वाली चीज़ का साइन क्या है, ठीक है। सो यू कैन सी अगर लेस देन ज़ीरो है, अगर लेस देन ज़ीरो है तो ही मैं ये अपडेट रूल लगा रहा हूँ। और अपडेट रूल क्या है कि डब्ल्यू वन में L R multiplied by Y I multiplied by X I का जीरोथ, uh, वैल्यू, और डब्ल्यू टू का अपडेट रूल ये है, बी का अपडेट रूल ये है। जैसे ये लूप खत्म हो जा रहा है, मैं डब्ल्यू वन, डब्ल्यू टू और बी को रिटर्न कर रहा हूँ। यहाँ पे मैंने फंक्शन को कॉल किया है। अ, आगे का कोड मैं आपको बस, अ, इनफैक्ट इस पॉइंट पे दिखा सकता हूँ कि ये रहा मेरा डब्ल्यू वन, ये रहा मेरा डब्ल्यू टू और ये रहा मेरा बी, ठीक है। आगे का कोड सिर्फ, अ, ग्राफ प्लॉट करने के लिए, तो ये कोड आप आराम से देख सकते हो। जब मैंने लाइन प्लॉट किया तो this is the line that I am getting, ठीक है। सो ये हमारा जो, अ, लॉस फंक्शन है ये काम कर रहा है।
सो गाइज, अब इस वीडियो में एक आखिरी और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ मुझे आप लोगों के साथ डिस्कस करनी है। अगर आपको याद होगा तो मैंने perceptron के फर्स्ट वीडियो में आपको एक बात बोली थी, और वो ये बात थी कि मैंने बोला था कि perceptron is a mathematical model, it is a mathematical model, ठीक है। और ये बात सही भी है। ये देखो, ये रहा perceptron का मॉडल। यहाँ पर इस जगह से इनपुट्स आते हैं, यहाँ पे समेशन होता है, ये z फिर इस एक्टिवेशन फंक्शन में जाता है और फिर यहाँ से y कैलकुलेट होता है और फिर आप ट्रेनिंग के लिए एक लॉस फंक्शन यहाँ पे इम्प्लीमेंट करते हो, ठीक है। तो ये सब कुछ हमने अभी करके देखा, but the good part is कि perceptron is very flexible because of its design. जिस तरीके से ये, अ, मॉडल बना हुआ है इसमें बहुत फ्लेक्सिबिलिटी है। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। अभी हमने activation function, step function use किया, बट लेट्स से कल को अगर कोई मुझसे पूछे कि मुझे रादर देन आउटपुट 1 और माइनस वन के मुझे प्रोबेबिलिटीज़ में आउटपुट चाहिए कि 1 होने का प्रोबेबिलिटी कितना है, माइनस वन होने का प्रोबेबिलिटी कितना है, तो what I can do is I can easily replace this step function with a sigmoid function.
ठीक है, sigmoid फंक्शन, अ, आपका ये होता है, अ, जस्ट वन सेकेंड, ठीक है, जहाँ पे z is basically w1 x1 plus w2 x2 plus b, ठीक है, ये मुझे एक प्रोबेबिलिटी देगा। और अब मैं क्या कर सकता हूँ, मैं एक दूसरा लॉस फंक्शन यूज़ कर सकता हूँ जिसका नाम है binary cross entropy. शायद आपने नाम सुना होगा, binary cross entropy, ठीक है। और इसका फॉर्मूला कुछ ऐसा होता है, इस लॉस फंक्शन का इक्वेशन होता है minus, uh, Y I log Y I hat plus one minus Y I log one minus Y I hat, ठीक है। अगर आप ये loss function in conjunction with this, uh, activation function use करो और आप इस बार एस जी डी लगाओ तो आपको आउटपुट्स में प्रोबेबिलिटीज़ मिलेंगी। एंड गेस व्हाट, ये कॉम्बिनेशन आप पहले भी देख चुके हो एक मशीन लर्निंग एल्गोरिदम में, और उस मशीन लर्निंग एल्गोरिदम का नाम है लॉजिस्टिक रिग्रेशन। सो बहुत लोगों को आपने शायद बोलते हुए भी सुना होगा कि perceptron is equal to equal to logistic regression. Practically बोला जाए तो सही बात है, बट अगर टेक्निकली बोला जाए तो perceptron और लॉजिस्टिक रिग्रेशन सेम एल्गोरिदम तभी है जब आपका एक्टिवेशन फंक्शन sigmoid है और आपका लॉस फंक्शन ये वाला है binary cross entropy, ठीक है। तो you can see the flexibility. अगर मैं चाहूँ तो perceptron को स्टेप फंक्शन के साथ यूज करके perceptron की तरह यूज कर सकता हूँ जहाँ पे आउटपुट 1 0 आए, या फिर मैं चाहूँ तो probabilities के टर्म में भी आउटपुट निकाल सकता हूँ। मुझे बस दो चेंजेस करने पड़ेंगे, मुझे अपना sigmoid, अ, फंक्शन यूज़ करना पड़ेगा एज माई activation फंक्शन, और लॉस फंक्शन को भी मैं चेंज करके binary cross entropy वाला फंक्शन यूज़ करूँगा, ठीक है। इनफैक्ट यहीं पर फ्लेक्सिबिलिटी ख़त्म नहीं होती है। सो, कल को अगर मुझे एक मल्टी क्लास classification प्रॉब्लम पे काम करना पड़े जहाँ पे दो से ज़्यादा क्लासेस हैं, तो वहाँ पे भी मैं क्या कर सकता हूँ, I can again change this combination. मैं एक्टिवेशन फंक्शन में इस बार सॉफ्ट मैक्स यूज़ करूँगा और लॉस फंक्शन में I would use categorical
cross entropy, ठीक है, जिसका फॉर्मूला ये होता है सिग्मा ऑफ जितने भी आपकी क्लासेस हैं वन से लेके एम, जैसे मान लो आपके पास तीन क्लासेस हैं तो ये थ्री हो जाएगा, Y J log Y hat J, ठीक है। तो ये बेसिकली आपके ऊपर है ये पूरी flexibility. By the way softmax का जो फंक्शन होता है वो ये होता है e to the power Z I divided by sigma J is equal to J is equal to one से लेके के जितनी आपके पास क्लासेस हैं e to the power Z J, या फिर आप ऐसे बोल सकते हो कि किसी एक पर्टिकुलर क्लास का आउटपुट वुड बी ई की पावर जेड वन, मान लो आपके पास तीन क्लासेस हैं ये, ठीक है। तो अब ये जो हो गया, ये केस हो गया सॉफ्टमैक्स रिग्रेशन का, ये भी मैं आपको पढ़ा चुका हूँ hundred days of machine learning में। तो अगेन यू कैन सी मैंने क्या चेंज किया इस बार, एक्टिवेशन फंक्शन मैंने सॉफ्टमैक्स डाल दिया और लॉस फंक्शन मैंने categorical cross entropy डाल दिया, ठीक है। बात यहीं पे ख़त्म नहीं होती है, आप चाहो तो आप perceptron को रिग्रेशन के लिए भी यूज़ कर सकते हो। फिर से आपको कुछ नहीं करना है, आपको स्टेप फंक्शन के बदले अपना एक्टिवेशन फंक्शन लीनियर यूज़ करना है। सो स्टेप फंक्शन क्या करता है, z अगर ग्रेटर देन इक्वल टू ज़ीरो है तो वन बोलेगा, z लेस देन ज़ीरो है तो माइनस वन बोलेगा। लीनियर फंक्शन क्या करेगा, z को लेगा और z ही आउटपुट को दे देगा। सो बेसिकली एक्टिवेशन फंक्शन कुछ है ही नहीं। सो अगर आप कोई एक्टिवेशन फंक्शन यूज़ ना करो, या फिर आप बोल सकते हो कि आपने लीनियर एक्टिवेशन फंक्शन यूज़ किया है और लॉस फंक्शन के बदले अगर आप यूज़ करो mean squared error Y I minus Y I hat का होल स्क्वायर, तो अब ये लीनियर रिग्रेशन बन जाता है। दिस बिकम्स लीनियर रिग्रेशन, ठीक है। सो समझने की बात यह है यहाँ पे कि perceptron is a mathematical model which can be used in multiple ways because it is flexible by design. इसका डिज़ाइन ही फ्लेक्सिबल है। तो मैं बस क्या करूँगा, मैं अपना एक्टिवेशन फंक्शन चेंज करूँगा, अपना लॉस फंक्शन चेंज करूँगा। हर बार मुझे एस जी डी लगाना है which is stochastic gradient descent, और मुझे अपने पैरामीटर्स मिलते चले जाएंगे हर बार, ठीक है। एक बार समराइज करने के लिए मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम लिखेंगे लॉस फंक्शन
यहाँ पे हम लिखेंगे एक्टिवेशन और यहाँ पे हम लिखेंगे आउटपुट। सो बहुत सिंपल है, अगर आपका एक्टिवेशन फंक्शन है स्टेप और आप Hinge Loss यूज़ कर रहे हो तो it would act as a perceptron, या फिर आप बोल सकते हो बाइनरी क्लासिफायर, जिसका आउटपुट या तो वन होगा या फिर माइनस वन होगा, ठीक है। अगर आप एक्टिवेशन फंक्शन यूज़ कर रहे हो, अ, sigmoid और आपका लॉस फंक्शन है लॉग लॉस, जिसको हम binary cross entropy भी बोलते हैं, तो फिर this will act as logistic regression, जो आउटपुट देगा ज़ीरो से वन के बीच में, और अभी भी ये बाइनरी ही है, मतलब दो क्लासेस हैंडल कर सकता है। This is a binary classifier. Going forward, अगर आपका स्टेप फंक्शन, आपका activation function is softmax और आपका loss function is categorical cross entropy, तो फिर ये काम करेगा एज सॉफ्टमैक्स रिग्रेशन, और ये आपको दो से ज़्यादा as in multi class classification में हेल्प करेगा, बट जो आउटपुट होगा वो probabilities होंगे, जस्ट लाइक ऊपर वाला केस, ठीक है। लास्टली अगर आपका एक्टिवेशन फंक्शन इज लीनियर, या फिर आप बोल सकते हो कोई एक्टिवेशन फंक्शन नहीं यूज़ हो रहा है, और आकर आपका, आ, जो लॉस फंक्शन है, आ, वो मीन स्क्वायर्ड एरर है, तो this would act as linear regression, और जो आपका आउटपुट है वो एक नंबर होगा, और वो नंबर कुछ भी हो सकता है, ठीक है। सो यही चार केसेस हैं आपके perceptron में। अब आप आगे देखोगे कि हम ये चारों केसेस आगे यूज़ करेंगे, ठीक है। अगर रिग्रेशन प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं तो हम ये वाला केस यूज़ कर लेंगे, अगर हम classification यूज़ कर रहे हैं तो हम इन तीनों में से कोई भी यूज़ करेंगे depending on the requirement. But ये अंडरस्टैंडिंग होना सबसे इंपॉर्टेंट है कि यही सेम मैथमेटिकल मॉडल, यही perceptron अलग-अलग चीज़ों के लिए यूज़ हो रहा है, क्योंकि इसका डिज़ाइन बहुत फ्लेक्सिबल है और ये, आ, मतलब एक पर्टिकुलर चीज़ के ऊपर फिक्सेटेड नहीं है, ठीक है। I hope आपको ये पूरा डिस्कशन समझ में आ गया।
So that was the video guys. I hope आपको सब कुछ समझ में आया। थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स था, मुझे लगता है अगर आप कुछ कॉम्प्लेक्स पार्ट्स में फिर से जाकर के वीडियो को देखोगे तो आपको चीज़ें क्लियर हो जाएंगी।
Also I would recommend कि आप एक बार कोड को डाउनलोड करके अपने मशीन पर चला के देखो। Uh, अब हम लोग आगे के वीडियोस में धीरे धीरे मल्टी लेयर perceptron की तरफ मूव करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि perceptron के साथ एग्जैक्टली क्या प्रॉब्लम है जिसकी वजह से मल्टी लेयर perceptrons की ज़रूरत पड़ी, और फिर हम लोग मल्टी लेयर perceptrons को पढ़ना स्टार्ट करेंगे। ठीक है, तो that's it from my side. जाने के पहले दिस रिक्वेस्ट कि प्लीज़ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो do like and share it, जिसको भी इसकी ज़रूरत है। ऑल्सो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है please do subscribe. Okay, so that's it from my side. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।